Welcome back to your online classes. How are you students? Hopefully you all are fine. तो अपन बात कर रहे थे class seven six seven eighth की हिंदी के लिए, और अपना जो टॉपिक था उसका नाम क्या था? शब्द विचार। मॉर्फोलॉजी में अपने क्या पढ़ लिया था? वर्ड होते हैं, कैसे अपन शब्दों को बांटते हैं, कौन कौन से आधार पर इनके भेद होते हैं, ठीक है ना। अपन ने सामान्य रूप से भेद थे दो, सार्थक निरर्थक, ठीक है। फिर क्या पढ़ा था अपने? व्युत्पत्ति के आधार पर थे भेद, कौन सा? रूढ़, यौगिक, योग रूढ़ अपने पढ़ लिए थे। फिर उत्पत्ति के आधार पर हमने इसके भेद पढ़े, चार थे, कौन से? ये थे आपकी तत्सम, तद्भव, देशज एंड विदेशी, ये हो गए। अब अपना क्या था, वाक्यों में प्रयोग के आधार पर इनको अपन बांटते हैं। तो वाक्यों में प्रयोग के आधार पर क्या है कि ये कितने प्रकार के होते हैं? ये आपको दो प्रकार के होते हैं, ठीक है ना। कितने प्रकार के होते हैं? वाक्यों में प्रयोग के आधार पर दो प्रकार के शब्द होते हैं। एक तो होता है विकारी, विकारी यानी जिसमें विकार संभव, जिसमें कुछ चेंज आ सकता हो, जिसमें अपन बदलाव कर सकते हो, और अविकारी जिसमें कोई कोई बदलाव चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। तो सबसे पहला हो गया अपने विकारी, ठीक है। देखिए विकारी शब्द, जिन शब्दों जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक, काल आदि के कारण परिवर्तन आ सके, ठीक है ना, जिनमें किसी न किसी तरीके से अपन उसमें अपन कोई ना कोई चेंज कर सकते हैं या उसमें कोई चेंज आ सकता है, तो ये शब्द क्या होते हैं? विकारी शब्द होते हैं, ठीक है। देखिए संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण विकारी शब्द हैं। इनमें प्रयोग के आधार पर मतलब परिवर्तन आ जाता है, ठीक है ना। जैसे संज्ञा, ये शब्द क्या है? लड़का। इसको क्या कर सकते हैं अपन? चेंज कर सकते हैं। इनमें क्या कर ला, ला सकते हैं? इनमें मतलब किसी कारण से क्या आ सकता है? चेंज आ सकता है, परिवर्तन आ सकता है। जैसे ये वर्ड क्या है? लड़का। देखो ये बन गया लड़के, लड़कों, लड़की, इसी से बना है, ठीक है। फिर वर्ड क्या है? सर्वनाम। देखिए क्या वर्ड है? तुम, इसे बन गया तुमसे तुम्हारा, तुम्हारे, तुम्हारी। ये देखिए क्या है? नेक्स्ट क्रिया है, क्या जाता है, ये बन गया जाएगा, जाएंगे, गए। काला, काले, ठीक है ना, काली। तो यानी संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण के आधार पर हम क्या कर सकते हैं, इन वर्ड्स में कुछ न कुछ परिवर्तन आ जाता है। देखो ये वर्ड था लड़का, इससे बन गए ये, तुमसे ये तीनों बन गए, जाता से ये बन गए, काला से ये बन गए। तो कुछ न कुछ क्या आ गया, अभी परिवर्तन आ गया। तो जिन शब्दों में किसी न किसी कारण से क्या आ जाए, परिवर्तन आ जाए, ठीक है ना, तो वे शब्द क्या कहते हैं? विकारी शब्द कहते हैं। यानी परिवर्तन यानी विकार, ठीक है ना।
अब देखिए अविकारी शब्द, ठीक है। अविकारी शब्द कौन से होते हैं अभी, ये देखो आप ध्यान से। अविकारी शब्द होते हैं जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक, काल आदि का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता हो, यानी जिन शब्दों पे इनका कोई फर्क नहीं पड़ता हो और वे एक ही रूप में प्रयुक्त होते हो, हमेशा वे एक ही रूप में क्या होते हो, यूज आते हैं, उन्हें संज्ञा, काल, विशेषण, लिंग, सर्वनाम कोई भी मतलब नहीं, कुछ भी हो जाए वो चेंज नहीं होते हैं। तो वो कौन से हो गए, अविकारी शब्द हो गए। इन्हें अव्यय भी कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं भी, अव्यय, ठीक है। देखिए क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक शब्द अविकारी शब्द है, ठीक है ना। ये जो शब्द है वो कौन से हैं, अविकारी, यानी जिनमें कोई भी चेंज है वो संभव नहीं है, ठीक है। जैसे क्या है, जल्दी, अब जल्दी का तो जल्दी रहेगा, ये तो यानी जल्दी, जल्दे, जल्दो कुछ बन सकता है क्या। धीरे तो धीरे है तो धीरे ही है, चाहे वो स्त्रीलिंग के लिए, लिए है या पुल्लिंग के लिए है, या उसका एक वचन बनाओ या बहुवचन बनाओ या कौन सी काल की बात करो, ठीक है ना। किंतु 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 ही रहेगा, पीछे, आहा, हाय आदि, ठीक है। ये तो हो गया इसका प्रकार। अब देखिए तत्सम तद्भव शब्द यहाँ पे कुछ अपने दिए गए हैं, वो अपने देखिए कौन सा शब्द था तत्सम और फिर उसका तद्भव में होके वो कैसे आ गया। तो ये तो देखो इसका तो यूँ है भी एक बार तो आपको लगभग इनका आइडिया हो जाता है वैसे भी, ठीक है ना, क्यों इसमें आदि मात्रा है ना, जैसे अग्नि में, अन्य में, अमृत में आदि मात्रा होती है जो मोस्टली जो भी अपने तत्सम होते हैं उसके अंदर। तो इसे हालांकि ये कोई वो नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन इसमें तो ज़्यादा कुछ हार्ड एंड फास्ट नहीं है, आप जैसे जैसे करोगे तो आपके आराम से सुनने आ जाएगा। तो ये देखिए अपना कुछ अपन देख लेते हैं, बाकी एग्जाम्पल ये बुक आपके पास में है, सारे एग्जाम्पल्स है वो आपको अच्छे से देखने हैं। यहाँ पे कुछ वर्ड दिए गए हैं जैसे कि अग्नि, आग, ये अग्नि तो हो गया कौन सा तत्सम, और इसका जो तद्भव है वो आग हो गया। इन्हीं के जो दिए गए हैं अन्यतर, अनत, अमृत, अमृत, कुकुर, कुत्ता, ये अपने कुत्ता होता है इसको क्या बोलते हैं, कुकुर संस्कृत में, मूल भाषा में, या ये सब था। जैसे भी तत्सम, अंगुष्ठ, अंगूठा, कुष्ठ, कोढ़, आमलक, आंवला, कूप, कुआं, अरसु, आंसू, गात्र, गात, ठीक है। तो ये सारे इसके अंदर आ गए।
अब अपन ये अब सारे के सारे वर्ड आपको क्या करने हैं, कम से कम टेन टाइम तक इसको पढ़ना है तो आपको आराम से समझ में आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है इसके अंदर, ठीक है। और ये कॉमन ही वर्ड है जो अपने काम में आते हैं तो आपको इजी समझ में आएंगे, ठीक है भाई। ये देखिए, ये अपना वर्ड देखो क्या है, दीपावली, अपन क्या बोलते हैं, दिवाली, दुग्ध, दूध, ये सारे कॉमन वर्ड दिए गए हैं जो कि आपको आराम से समझ में आ जाएंगे, ठीक है। ये देखिए, मित्र, मीत, भिक्षा, भीख, दक्षिण, दाहिना, ठीक है, मक्षिका, मक्खी, हम्म, अबधीर, बहरा, कृषक, किसान, ठीक है। तो ये सारे के सारे वर्ड आप अच्छे से देखोगे। ये काफ़ी लंबी इसमें आ, कुछ मतलब काफ़ी एग्जाम्पल दिए गए हैं। अब देखिए एग्जाम्पल और भी शब्दों के दिए गए हैं, वो भी आप एक बार थोड़ा सा अपन देख लेते हैं हल्का सा। कौन से शब्द है, देशज, कौन से अभी देशज, यानी जो कि देसी भाषा से मैंने अभी बताया था, जैसे लुटिया, चुटिया, खटिया, लोहा, ऊट पटांग, है ना, ऊट के ऊपर टांग, सरपट, खर्राटा, चाट, चुटकी, लौकी, ठठेरा, पटाखा, फटफटिया, खुरपी, हाँ, खुसर फुसर, क्या खुसर फुसर कर रहे हो, हिंदी में काम में लेते हैं, हाँ, कें कें, टोइन टोइन, चू चू, बक बक बोलते हैं ना, क्या, ठीक है, गड़बड़ हो गई भी, हलवा, छटपटाना, धक्का, सटकना, ये शब्द हमारी देसी भाषाओं से आए हैं और हिंदी में काम में लिए जाने लगे। फिर क्या है, विदेशी शब्द देखिए कौन से हैं। देखो अरबी भाषा से काम आए थे वर्ड, वो, वो देखिए कुछ कौन से जो अरबी भाषा से आए और हिंदी में आ गए। ईमान, मसाल, अल्लाह, शेख, सुल्तान, इरादा, इशारा, और आगे इशारा, तहसील, हलवाई, नकद, किताब, अजब, अक्ल, हाँ, असार, कत्ल, जिक्र, तमाम, ये आगे सारे हैं, ठीक है। अब कुछ वर्ड है वो तुर्की भाषा से आए हैं, वो कौन से हैं, जैसे चाकू, काबू, कुली, चेचक, चम्मच, कैंची, तोप, बहादुर, लाश, कालीन। ये अब ये लगते सर ये तो हिंदी के हैं वर्ड, अरे हिंदी में तो है लेकिन आए कहाँ से आए हैं, उस आधार पे अपने को पता तो होना चाहिए ना। ये सारी की सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है अपने आगे competition exam point of view के हिसाब से, ठीक है। कुर्की, खान, चुगल, चकमक, तलाश, दरोगा, बावर्ची, बेगम, बुलबुल, सुराग, सौगात, मसालची आदि। अब कुछ फारसी भाषा से आए हैं, आईना, अमरूद, आमदनी, आइंदा, अब ये सारे हिंदी में काम आते हैं। आसमान, उम्मीद, कारीगर, कबूतर, गवाह, खामोश, जलेबी, किशमिश, जुकाम, खुराक, खुश, दर्जी, गर्द, दवा। अपने को ये लगते हैं कि सारे सर हिंदी के लिए हिंदी के अब हैं, आए कहाँ से हैं, इन इन पर्टिकुलर भाषाओं से आए हैं। अब इंग्लिश यानी ये देखो अंग्रेजी का सबसे पहला स्कूल काम लेते हैं ना अपने, हिंदी का तो शब्द क्या है, विद्यालय है। हिंदी का तो क्या है, विद्यालय। अपन क्या बोलते हैं, स्कूल। हिंदी में काम होते हैं, हिंदी में लिखते हैं, लेकिन ये इंग्लिश का वर्ड है इंस्पेक्टर, ठीक है, अफसर, हाँ अफसर वर्ड है वो हिंदी का सा लगता है, लेकिन ऑफिसर, अफसर, अफसर। अब होता क्या है, ऑफिसर ही होता था, ऑफिसर, ऑफिसर, उसको अपन अफसर, मतलब ऑफिसर से थोड़ा होता होता ये अफसर में आ गया, ठीक है। ये वैसे इंग्लिश का ही है। अप्रैल, ठीक है, office, inch, engine, spirit, company, overcoat, calendar, commission, camp, committee, college, cocoa, गिलास, कूपन, डबल, बिल्टी, रसीद, रपट, rail, cigarette, magistrate, press, photo, button, doctor, dairy, professor, truck, chair, chimney, ठीक है। तो ये सारे के सारे वर्ड है इन पर्टिकुलर, ये तो इंग्लिश के हो गए, ये फारसी के, ये तुर्की के, ये अरबी के। आप इनको एक बार आठ दस बार देख लेना, इससे आपके एग्जाम में तो आएगा भी नहीं, और आएगा तो जैसे जैसे आपकी आपकी क्लास बढ़ेगी आपका लेवल बढ़ेगा और इस टाइप के वर्ड आते रहेंगे। लेकिन आप इनिशियल लेवल पे अभी आपके पास में टाइम है तो आप आठ दस बार इनको देख लो, ठीक है, आठ दस बार पढ़ लो, फिर आपस में होंगे जैसे घर में आपको इसको एक एज ए मतलब गेम में बना सकते हो, ठीक है ना, कि भी हाँ भी तुम बताओ, जैसे मान लीजिए आप घर में एक एज के दो तीन बच्चे हो तो आपस में कर लो याद, उनके भी ये चीज़ नहीं है कि आपकी है, ऊपर वाली क्लास में है बच्चे तो ही को, कोई दिक्कत नहीं, उनके भी काम की है, और नीचे वाली क्लास में तो उनके भी आज नहीं तो कल काम आने वाली है, और वैसे भी जनरल नॉलेज की चीज़ होगी। तो आप आपस में ये गेम बना लो, एक बार याद कर लो, फिर ये देखो कि तुम कितने बता पाते हो, या इसे पूछो भी आप बताइए। अब इनमें से कितने क्वेश्चन अराइज हो गए, जैसे कोई वर्ड आ गया, जैसे ऐसे बोल दिया कि शिरा, अब आप ऑप्शन दे दो उसको, बताओ ये कौन सा है अभी, अरबी है, तुर्की है, फारसी है, ऑप्शन तो ये रहेंगे, ऑप्शन तो ये, और ये कितने सारे क्वेश्चन बन गए, ठीक है ना, हंड्रेड से भी ज़्यादा कितने क्वेश्चन बन गए। तो इतने सारे क्वेश्चन आप आपस में एज ए गेम भी खेल सकते हो, और किसी न किसी तरीके से खेलो ताकि आपका इंटरेस्ट भी बना रहे और ये सारे आपके लर्न भी हो जाए, ठीक है। तो ये आपके आ, सारे वर्ड है आपको अच्छे से लर्न करने हैं। फिर एक्सरसाइज है ये आपकी, इसका मैं आपको भेज दूंगा फ़ोटो इसकी आपके व्हाट्सएप नंबर पे। क्लास सिक्स सेवन्थ एट्थ को ये एक्सरसाइज है, ये आगे सारी फेर में करनी है, ठीक है ना। ओके, ये मैं आपको कल तक ये हाँ ये बस इतनी सी है, ये मैं आपको आज ही भेज दूंगा और अपनी आप फेयर नोटबुक में कर लेना। कौन सा लेसन थ्री, अपने एक नंबर पर कौन सा पढ़ा था अभी, संज्ञा, ठीक है। फिर अपने पढ़ा था लिंग, ठीक है, कौन सा पढ़ा था लिंग, और ये तीसरा अपना मॉर्फोलॉजी हो गया, यानी शब्द विचार, ठीक है। तो अपने ये इंग्लिश हिंदी ग्रामर के कितने हो गए लेसन, फोर हो गए, ठीक है। सॉरी, कितने हो गए अपने? थ्री। ओके, यानी लेसन फर्स्ट सेकंड थर्ड अपनी फेयर नोटबुक में होना चाहिए, कभी भी आपका उसका रैंडम टेस्ट हो सकता है। Okay, thank you, have a nice day, stay home, stay safe.